चोपड़ा एजोगेसनी यूटूब चैनल पर मैं हरसाई चोपड़ा आपका हारदिक स्वागत करता हूँ दोस्तों NTA ने कुछ स्टुडेंट के एक्जाम सेंटर चैंज किये हैं एक्जाम सीटी तो वो ही है लेकिन एक्जाम सेंटर चैंज किये हैं ये exam center admit card release करने के बाद में change किये हैं लेकिन ये सभी candidate के change नहीं हुए कुछ-कुछ candidate के change हुए हैं तो जो-जो center change हुए हैं उस center की list दे रखी है NTA ने और NTA ने उन student को mail से और SMS से भी inform कर दिया है तो अगर आपने पहले ही admit card download कर रखा है और आपके पास में कोई SMS या mail नहीं आया है तो भी आए एक बार exam center check कर लें क्योंकि हो सकता है आपका भी अगर exam center change हो गया हो तो आप एक बार check कर लें ये सारी की सारी इसमें list दी गी है जिन जिन के exam center change हुए हैं जिन student के तो आप यहां पर exam center का नाम देख सकते हैं कौन-कौन सा exam center change हुआ है तो दोस्तों ये एक बहुत ही important वीडियो है आप अपना exam center दुबारा से एक बार check कर लें क्योंकि जिन student ने सबसे पहले admit card download किया था उनके कुछ student के exam center change हो गये हैं तो ये NTA ने notice भी दे दिया है तो आप अपना exam center check कर लें क्योंकि हो सकता है कि अगर आपका exam center change हो गया हो और आपने check नहीं किया हो तो 13 September को आपके सामने ये बहुत बड़ी problem आ सकती है तो आप एक बार अपना exam center जरूर check कर लें जाने से पहले एक important जानकारी थी जो मैंने आपको देनी थी और कोई update मिलेगी तो मैं आपको inform कर दूँगा आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन प्रेस करें वीडियो को लाइक वा ज़्यादा ज़्यादा शेयर करें मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में तब तक के लिए जैए हैं